क्या बॉलीवूट के साथ साउथ हिंडियन एक्टरों ने भी हिंदू धर्म को बदनाम करने का ठेका ले लिया है। क्या विवादे द्रश्य सिर्फ इसलिए ताकि मुफ्त की पब्लिसिटी मिल सके। या फिर लगातार फ्लाफ होते बॉलीवूट ने अब साउथ हिंडियन एक्टर्स का सहारा लेना शूर कर दिया है। सवाल और भी हैं। लेकिन जवाब में सिर्फ फिल्मों के निर्माता, निर्देशकों और कलाकारों की मनमानी ही दिख रही है। शासन के लाख ऑब्जेक्शन के बाद भी ना ही हिंदू धर्म को बदनाम करने का कोई मौका छोड़ा जाता है और ना ही इन पर कोई कारवाई की जा सगी है। ये जरूर है की कारवाई का डर दिखाया जाता है, फिल्मों को ना चलने देनी की चेतावनी दी जाती है। क्यों नहीं रुक रही हिंदू वी रोधी फिल्म में क्यों मनमानी होती जा रही है फिल्म इंडस्टी क्यों बन रहा है हिंदू धर्म टार्गेट और क्या है आदि पूरुष फिल्म में विवाद नमस्कार में हूं सत्यम शर्मा आप देख रहे हैं दखल लूज का विशेश कारिक्रम चल चाहे खास दरसल बॉलीबूट की मनमानी के चलते निर्माता निर्देशक फ्री पब्रिसिटी के लिए कुछ भी करने को तयार है विवादित दिश्य दिखाना, हिंदु धर्म को तोड मरोड कर पेश करना ये फिल्मों का ट्रेंड होता जा रहा है हाली में आदिपुरुष को लेकर विवाद शुरू हो गया है सोशल मीडिया पर आदिपुरुष मूवी की जम कर आलोचन हो रहे है लोग रावण बने सैफ अली खान को ट्रोल कर रहे है लोगों का कहना है कि सैफ अली खान रावण कम, चंगेज खान, आतंगवादी और खिलजी जैसा ज्यादा दिख रहे है लोगों का यहां तक कहना है कि रावण की कौपी करने से पहले निर्माता, निर्देशक और सैफ अली खान कम से कम रावर के बारे में जान तो लेते हैं आदिपुरुष के आए ट्रेलर ने हिंदू संगठनों को फिर एक तरह से चिरहाने जैसा काम किया है मुवी का ट्रेलर देख कर लगता है जैसे बॉलीवुड ने यह स्सक्राइक कर लिया है हम तो हिंदू धर्म का मजाग बनाएंगे जो करना है कर लो हिंदू संगठन भी इसका विरोध कर रहा है लेकिन सवाल यह है क्या विरोज में फिल्मों में हिंदु धर्म को टार्गेट करना बंद हो गया है क्या बॉलीवूट पर इसका असर पड़ा है अगर पड़ा होता तो शायद कोई भी निर्माता आदिपुर्श येसी फिल्म बराने की जहमत नहीं उठाता बहराल मध्यबदेश के ग्रहमती डॉक्टर नरुत्ता मिश्रा ने आदिपुर्श के ट्रेलर को लेकर कहा कि उन्होंने इसका ट्रीजर देखा है इसमें कई विवादासपत दृश्य है मूवी में जिस तरह हनुमान जी को दिखाया गया है वह आपत्ति जनक है राम भगवा उसमें आपत्ति जनक द्रश्य है हमारी आस्था के जो केंद्र बिन्दु है उनको जिस रूप में दिखाया गया है वह अच्छा नहीं है अब हनुमान जी कई अंगवस्त्र जो है चमडे के उसमें दिखाये गये हैं जबकि हनुमान जी के तो चित्रण में अलग से कहा गया है कानुन कुंडल कुंचित केसा हात बज्ज और धोया विराजे कांधे मूज जने उसाजे उसमें उनकी अंगवस्त्र सब बताए गये ह यह आस्था पर कुठारा घात है यह धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाले द्रश्य हैं और मैं इसके जो निर्माता है ओम रावजी और को पत्र लिख रहा हूं कि इस तरह की जितने भी द्रश्य हैं इन्हें वह हटाएं अगर वह नहीं हटाते हैं तो उसके बाद में हम कानूनी कारवाई पर विचार करेंगे हिंदु धर्म को टार्गेट करती लगातार बन रही ये बॉलीवूट की फिल्में कह रही हैं मानो कर लो जो करना है हम तो ऐसे ही हिंदु धर्म और इनसे जुड़े पात्रों को बद्दाम करते रहेंगे पहले ब्रहमास्त और अब आधी पुरुष ने हिंदु संगठनों और शासंग को चैलेंज कर दिया है आधी पुरुष में हरे परदे पर शूट के बाद ये सब कमाल जी एफेक्स या वी एफेक्स का होता है इसमें शूटिंग के बाद ये फिल्मों को तोर मरोर कर दिर्श्य दिखाते हैं लेकिन ज दिख लगता है जैसे सिर्फ मजा किया जा रहा है अपने 500 करोड से बनी फिल्म का पैसा वसूलने के लिए हिंदु धर्म को टार्गेट कर सिर्फ पब्लिसिती स्टेंट हो रहा है पहले बनी रामान पर फिल्मों के पात्र और अब के कलाकारों में जमीन आसमान कांतर है एक केंद्र और राज सरकार इन पर कोई प्रतिबंद नहीं लगा सकती लगा सकती तो अब तक क्यों नहीं लगाया गया क्यों सिर्फ हिंदु धर्म का मजाग मनाया जा रहा है क्यों जनता ये सब सहने को मजबूर है और इन सब का एक ही जवाब है वो है जनता अगर जनता ने इसका खुलकर विरोध किया तो सरकारों को मजबूर है इन पर रोक लगानी ही पड़ेगी धर्म से संबंधित आपत्य जनक दर्श बनाने से पहले सो बार इन मनमाने बॉलिवुट के निर्माता, निर्देशक और कलाकारों को सोचना पड़ेगा लेकिन उससे पहले सोचना अब जनता को है कि सरकार के सामने इस तरह मूवी का विरोध दर्ज करना है हलाकि सोचल मेडिया पर आदी कुरुष का विरोध शुरू हो गया है अब देखना यह होगा कि सरकारे इस पर एक्शन लेती हैं या फिर ये मूवी भी पबिसिटी के साथ पैसे कमाने में काम्याब हो जाती है आज के चर्चा एक हास में इतना ही फिर ने मुद्दे के साथ हाजिर होंगे नमस्ता आप देख रहे हैं दखल्यू